वेल्कम टू इस्टेनो विद्पारस डिक्टेसन स्टार्ट होगी पांस सेकंड बाद स्टार्ट लद्दाख की गलवन घाटी में भारत चीन के सैनिको के बीच भीचन हिंसक जड़प में करनल समेत करीब बीस भारतिये जवानों का बलिदान वयर्थ नहीं जाना चाहिए हालांकि इस जड़प में कई चीनी सैनिक भी मारे गए हैं लेकिन इससे चीन का अपराद कम नहीं हो जाता उसने एक बार फिर जिस तरह हमारी पीट पर छूरा घोपने का काम किया उसके बाद इस नतीजे पर पहुचने के अलावा और कोई उपाय नहीं कि वह हमारे सबसे बड़े और सात ही सातिर सत्रू के रूप में सामने आ गया है यह धूर्थता की पराकाष्ठा है कि वह भारतिय छेत्र में अतिक्रमन भी करता है और फिर भारत को सांती बनाए रखने का उपदेश देते हुए पीछे हटने से इनकार भी करता है भारत की सीमाओ पर अपने विस्तारवादी रवये का निरलज प्रदर्शन करने के पीछे उसका इराधा कुछ भी हो अब उस पर रत्ती भर भी विश्वास नहीं किया जाना चाहिए गलवन घाटी की घटना यही बता रही है कि पानी सिर के उपर बहने लगा है मित्रता की आड में सत्रुता पून रवये का परीचे देना और भारत को नीचा दिखाना चीन की आदत बन गई है हालांकि उसकी इस गंदी आदत के वाबजूद भारतिय नेतरत्व ने सदेव सैयम का परीचे दिया है लेकिन अब जब वह इस सैयम को कमजोरी के तोर पर देखने लगा है तब फिर भारत को उसका मुगालता दूर करने के लिए हर मोर्चे पर सक्रिय होना होगा आखिर बात देश के मान सम्मान की है पहरा चीन को यह पता चलना ही चाहिए कि वह दादागिरी के बल पर भारत से अपने रिस्ते कायम नहीं कर सकता आवस्यक केवल यह नहीं की आतम निर्भर भारत अभियान के तहत चीनी उत्पादों का आयात सीमित किया जाए बलकि यह भी है कि भारत अपनी तिब्बत ताइवान और होंग कोंग नीती नए सिरे से तै करे इसी तरहे भारत को अमेरिका आश्टेलिया जापान के साथ अपने रणनीतिक गठ जोर को धार देनी चाहिए ताकि हिंद महसागर में चीन के विस्तारवादी इरादों को नाकाम किया जा सके कोरोना कहर के कारण चीन के खिलाफ वैस्विक इस्तर पर जो माहोल बना है उसमें भी भारत को अपनी भागिदारी बढ़ानी चाहिए आखिर जब वह भारतिय हितों की कहीं कोई परवाहा नहीं कर रहा तो फिर भारत उसके हितों की चिंता क्यों करे तानसहा चीनी नेतरत को यह संदेश देने की सक्त जरूरत है कि ताली एक हाथ से नहीं बज़ सकती हुआ वे सरीखी जिन चीनी कमपनियों को दुनिया के अन्य देश दरवाजा दिखा रहे हैं उन्हें भारत में भी पाव रखने की जगह नहीं मिलनी चाहिए भारत को सेंगाई सहयोग परिसद जैसे मंचों से बाहर निकलने की भी तैयारी करनी चाहिए इस्टोप